नमस्कार, मैं हूं राजीव पाठक और News India 24/7 के इस स्पेशल शो में जिसका कि नाम है PunjabKaVoteYudh में आप सबका स्वागत है। इस वक्त हमारे बीच में एक ऐसे गेस्ट बैठे हैं जो पॉलिटिकल लीडर हैं भी और नहीं भी, जो एक बहुत ही बड़ी पॉलिटिकल फैमिली से बिलोंग करती हैं, जिन्होंने राजनीति बचपन से देखी है, उनके घराने ने कई साल पंजाब में राज भी किया है, मगर वो खुद किसी पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर नहीं हैं। हमारे बीच हैं कैप्टन अमरिंदर सिंह जी की बेटी मिसेस Jai Inder Kaur ji. मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
आज कैप्टन अमरिंदर साहब ने जो नई पार्टी बनाई, हम उस बारे में आपसे बात करेंगे, लेकिन पहले हम ये जानना चाहते हैं कि कैप्टन साहब की बेटी होने के कारण आपको ऐसा क्या महसूस होता है जब आप एक पार्टी के मेंबर ना होते हुए भी सत्ता के गलियारों में, जनता के बीच में उनकी बात रखने जाती हैं?
देखो जी, मैंने काफ़ी साल अपने पेरेंट्स की मदद की है जब भी इलेक्शन होती है, और, अ, अब मेरे फादर ने, कैप्टन अमरिंदर सिंह जी ने नई पार्टी शुरू की है, पंजाब लोक कांग्रेस। और, अ, मैं तीन साल से पटियाला में ही हूँ। जितने काम करवाए हैं सिटी में, मैं उनका अपने आप जाके देखती थी क्या हो रहा है, कितना काम हुआ है, क्या नहीं हुआ है, क्योंकि कैप्टन साहब बिज़ी थे, पंजाब, सारे पंजाब चलाना था उन्होंने। और, अ, मैं अब भी वही कर रही हूँ। अब मैं उनके चुनाव, अ, मैं लीड, अ, लीड कर रही हूँ, और, अ, मेरा ख्याल तो देखें रिज़ल्ट अच्छा होना चाहिए।
चुनाव प्रचार को लीड कर रही हैं। आपने अपनी बातचीत शुरू करी, आपकी बातचीत से ये, चूँकि मैं काफ़ी साल पत्रकारिता कर चुका हूँ तो ये महसूस हो गया कि आप एक राजनेता तो नहीं हैं।
नहीं।
<laughs> लेकिन आप अपनी बात को रखने की कोशिश ज़रूर कर रही हैं। सिंपल एक साफ अंदाज में आपकी कोशिश झलक रही है जो आप अपनी बात रखने की कोशिश कर रही हैं। मैं आपसे जानना चाहूँगा, अभी कुछ महीने हुए उन्हें ये नई पार्टी बनाए हुए, आपको जनता का कैसा रिस्पांस मिल रहा है?
बड़ा अच्छा रिस्पांस मिल रहा है जी। मैं तो पटियाले में सब कहीं घूमी हूँ और मीटिंगें की हैं और बड़ा अच्छा रिस्पांस मिल रहा है।
क्या ये जिम्मेदारी आप पार्टी का एक मेंबर बन के नहीं उठा सकती थी? मेरा जाने का, मेरा, मेरा पूछने का मतलब ये है कि क्यों आपने पार्टी की कोई भी मेंबरशिप या कोई पद बड़ा आपने क्यों नहीं लिया?
मैंने पद नहीं लिया कोई बड़ा, बट मेंबरशिप तो मैं लूँगी।
<laughs> अच्छा, एक और सवाल मैं आपसे पूछना चाह रहा था कि अभी कैप्टन साहब पटियाला में नहीं आए हैं, आ, हमें जानकारी मिली कि शायद उनकी तबीयत नासाज है, तो एक बेटी अपने पिता की तबीयत की फ़िक्र भी कर रही है और साथ में उनकी जो राजनीतिक एक विरासत है उसकी जिम्मेदारी भी संभाल रही है।
हम्म।
कैसे आप इन दोनों चीज़ों को मैनेज करने की कोशिश कर रही हैं, और वो भी तब जब आप पॉलिटिकल लीडर नहीं हैं?
आ, मेरे फादर कैप्टन साहब ने आना था, मगर उनको स्लिप डिस्क की इशू हुई हुई है, वो थोड़ा प्ले अप कर रही थी, पर मेरा ख्याल एक दो दिन में he'll be up and about. और आ, मैं उनसे बात करती रहती हूँ फ़ोन पे, और टाइम नहीं लगा चंडीगढ़ जाने के लिए क्योंकि सुबह से हम शुरू हो जाते हैं, लेट रात तक चलते हैं काम करने के लिए।
हम्म, हम्म।
सो इलेक्शनियरिंग में तो ये होता ही है।
एक बेटी, एक महिला होने के नाते कितना मुश्किल है चुनाव प्रचार रैली के थ्रू ना करना, डोर टू डोर लोगों से मिलना, क्या इसको आप एक मुसीबत मानती हैं? जैसा कि कई राजनेता इस समय मान रहे हैं, उनको एक पॉलिटिकल रैली करना एक ज़्यादा लग्जरी या एक ज़्यादा आसान तरीका लगता है, लेकिन लोगों तक पहुंचना, लोगों के घर घर जाना, चुनाव प्रचार करना, क्या आप इसको एक समस्या के तौर पे देखती हैं या लोगों से एक अच्छा फीडबैक मिलने का मौके के तौर पे देखती हैं?
मैं एक अच्छा फीडबैक समझती हूँ इसको। हम छोटी छोटी मीटिंग्स कर रहे हैं, डोर टू डोर जा रहे हैं और बैठ के लोगों से बातें करते हैं, उनका फीडबैक लेते हैं और अपना भी बताते हैं कि इन चार पाँच सालों में कित, कितना काम पटियाले में करवाया है कैप्टन साहब ने। और वो सब आजकल सब लोग सब कुछ जानते हैं, तो I think a one to one अगर होए वो बेटर रहता है।
कई बार जब आप जनता से मिलने जाते होंगे, कई ऐसे काम होंगे जो कैप्टन साहब ने कुर्सी पे बैठकर ठीक नहीं किए होंगे या कुछ गलतियां भी हुई होंगी, या ऐसा भी हो सकता है कि जनता तक वो मैसेज नहीं पहुंचा होगा। जब आप उनसे वो फीडबैक लेने पहुंचते हैं, जब आप उनसे वोट मांगने पहुंचते हैं और आप एक पॉलिटिकल लीडर नहीं हैं, आपको बातें बनाने नहीं आती, तो आप उन्हें कैसे कन्विंस करती हैं कि नहीं दोबारा आपके ऊपर विश्वास करें वो?
देखो जी, यहाँ पटियाले में जो लोग हमें मिलते हैं उन्होंने मेरे से कभी ये सवाल नहीं पूछा। और हम बातें करते हैं कामों की और लोगों की जो सिम जो उनके एरिया की काम की बात होती है वो होती है, और जो बड़े प्रोजेक्ट्स कैप्टन साहब पटियाले लेके आए हैं उनकी बात होती है, तो लोग खुश हैं उससे।
आपकी जो डोर टू डोर कैंपेन्स हैं उसे हमारे चैनल ने पिछले कुछ दिनों में कवर किया और जो हमने देखा कि जब आप महिलाओं के बीच में जाती हैं तो वो कई बार अपने घर की छोटी मोटी समस्याएं भी आपसे डिस्कस कर रही होती हैं। आप एक राज परिवार से आती हैं और पूर्व मुख्यमंत्री की बेटी हैं, तो कैसे वो कनेक्शन बनाने की कोशिश करती हैं? हो सकता है ऐसी कई चीज़ें होंगी जिनसे कभी आपका जीवन में राब्ता ही नहीं हुआ होगा। कैसे आप उन महिलाओं से कनेक्ट करने की कोशिश करती हैं?
वो जो मेरे को बा, बातें मेरे से करते हैं उनकी बेसिकली होती है पेंशन कार्ड या विधवा विधवा पेंशन या नीला कार्ड या उनकी समस्या जो है, छोटी मोटी घर घर की समस्या होती है, सुएज ब्लॉक होता है, कुछ होता है ऐसा, तो मैं पूरी कोशिश करती हूँ उनकी मदद करने के लिए।
छोटी मोटी जो घर की समस्याएं जो होती हैं, चूँकि आप एक बार बार मैं ये अपनी जनता को बता रहा हूँ कि ये राजनेता नहीं है, आ, कोई पॉलिटिकल पार्टी में इन्होंने कोई बड़ा पद नहीं लिया है, लेकिन हम सुन रहे हैं अभी कि जवाब देने का पूरा प्रयास कर रही हैं। इस तरह से इंटरव्यू जब पत्रकार आपसे पूछते हैं, हम अपनी को भी उसमें इंक्लूड करते हैं, आप किस तरह से खुद को तैयार करती हैं? कई ऐसे सवाल होते होंगे जो आपको चुभ जाते होंगे, उसके लिए खुद को कैसे तैयार करती हैं?
देखो जी, I try and give whatever जो कोई मेरे से पूछता है मैं जवाब देती हूँ, और जो मेरे मन में आता है मैं बोलती हूँ। <laughs> हाँ जी।
अगर हम इस वक्त बात करें पटियाला शहर की, पटियाला शहर में कई ऐसे विकास के कार्य हैं जो जब कैप्टन साहब कुर्सी पे थे, जब वो मुख्यमंत्री थे, उन्होंने किए। आपका अपना शहर है, आपका पैलेस भी यहीं पे है और आपने जैसा बताया कि तीन साल से आप यहाँ पे हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपको तकरीबन साढ़े चार साल का वक्त मिला यहाँ पे विकास कार्य करने का, मन यानी कि कैप्टन साहब को वक्त मिला, क्या अभी भी ऐसी कुछ चीज़ें हैं जो आपको लगता है वो नहीं कर पाए थे, जिनके चुनावी वादे आप जनता के बीच में जाके कर रही हैं, या आप अब जो काम कर चुके हैं उसमें जो खामियां रह गईं या गलतियां रह गईं या कुछ कमियां रह गईं, उसको पटियाला शहर के लिए अपना चुनावी मुद्दा बना के या उन समस्याओं को दूर करने की बात करके आप वोट मांग रही हैं। आप वोट जो मांग रही हैं अपने पिताजी के लिए, उसका बेस आपने क्या रखा है, उसके लिए आप मुद्दे कैसे तैयार कर रही हैं?
जब हम जाते हैं मीटिंग्स में, हम अपना जितना काम कैप्टन साहब ने करवाया है अपने टेन्योर में, बड़े बिग प्रोजेक्ट्स आए हैं। एक तो 24/7 पानी का है, जो भाखड़ा कनाल से घर घर में पानी आएगा पटियाला में, पटियाला 1 एंड 2, एंड वहाँ जहाँ भाखड़ा में के साथ एक पीस ऑफ लैंड लिया था जिस पे वो फिल्टरेशन प्लांट लग रहा है, वहाँ से सीधा टैंक्स में जाएगा जो बन रहे हैं पटियाला में, और फिर वहाँ से पाइप्स से पानी सब पटियाला में जाएगा। और हमारी छोटी नदी बड़ी नदी सब उसके उस पर काम चल रहा है। वो बिल्कुल उसका पानी नहीं, उसका पानी ठीक फिल्टर रहेगा और बैरल्स में जाएगा। और साइड में वॉकिंग का प्रबंध किया हुआ है ब्यूटिफिकेशन के लिए। और हमारी बस स्टैंड जो बड़ी देर से डिमांड थी, बाहर शिफ्ट हो रही है, काफ़ी उसका काम हो रहा है, राजपुरा रोड पे है। और बाकी हमारा डंप जो है पटियाले का वो काफ़ी साफ़ हो गया है, थोड़ा सा रहता है वो भी हो जाएगा। और
अच्छा, जितने भी मैं आपकी बातें सुन रहा हूँ सब पटियाला शहर की हैं सारी की सारी।
हाँ जी।
अगर ज़रूरत पड़ेगी तो क्या आप कैप्टन साहब के लिए वोट मांगने पटियाला शहर से बाहर भी जाएंगी या आप पटियाला शहर तक ही रहेंगे?
मैं जी पटियाला शहर तक ही रहूँगी, क्योंकि यहाँ भी काम है, टाइम घट है। तो अगर जैसे मैं गई थी परस कल ऑफिस खोलने खेड़की साहब का समाना में, वैसे मैं जा सकती हूँ, मगर प्रचार वगैरह मैं पटियाले में ही करूँगी।
यानी कि पटियाला की जनता ये मान के चले कि अगर वो कैप्टन साहब को वोट देते हैं तो उनकी बेटी इसी शहर में रहेंगी, यहाँ की जनता के बीच में रहेंगी और आने वाली उनकी जो समस्याएं होंगी उनको हल करने के लिए उनके साथ मौजूद रहेंगी।
बिल्कुल बिल्कुल।
ये हमारे बीच थी कैप्टन अमरिंदर सिंह, जो पूर्व मुख्यमंत्री थे पंजाब के, उनकी बेटी Jai Inder Kaur जी। आ, एक पॉलिटिकल लीडर नहीं है, लेकिन उन्होंने हमारे सवालों के जवाब एक पॉलिटिकल लीडर से एक की तरह से देने की काफ़ी कोशिश की है। एक बड़ी मासूम सी कोशिश उनकी लग रही थी, उनकी बातों में एक मासूमियत झलक रही थी, किसी सियासतदान की तरह से उन्होंने बातें नहीं रखी। मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि आपने वक्त निकाला और कैप्टन साहब की कमी पूरी करने की कोशिश की हमारे इस शो में। आगे भी आपसे बातचीत करते रहेंगे और कोशिश करेंगे कि जो एक बेटी अपने पिता के लिए करने की कोशिश कर रही है उसमें आप कामयाब रहें।
Thank you very much. Thank you.
Thank you.